Hello and welcome to EduTech. मैं हूं आपका दोस्त मोहित और जैसा कि आप सभी को पता है कि SBI Clerk mains की फर्स्ट शिफ्ट कंप्लीट हो गई है, तो GA के क्वेश्चन जो सामने आ रहे हैं वो मैं आपके सामने लेके आया हूं। सारे क्वेश्चन 101% सटीक हैं और तकरीबन तकरीबन 40 प्लस क्वेश्चन मैं आपके सामने लेके आया हूं। तो आपसे उम्मीद करता हूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें और बने रहें मेरे साथ वीडियो के एंड तक। ठीक है, चालू करते हैं बिना किसी देरी के। I hope कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। Question number first is global hunger index 2020 top country. Global hunger index में 2020 में किस कंट्री ने टॉप किया है? तो इसका आंसर है बेलारूस। बेलारूस कंट्री ने टॉप किया है। ठीक है, question number second is Equator prize winner. किसने इक्वेटर प्राइज जीता है? तो ये जीता है आदिमलाई फजागुदिनियार प्रोड्यूसर कंपनी लिमिटेड ने ये प्राइज जीता है और ये दिया जाता है यूएनडीपी के द्वारा। ठीक है, आपको बताना है यूएनडीपी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। ठीक है, आरआईडीएफ किस स्टेट को ज़्यादा दिया गया है? ये है नाबार्ड द्वारा जो फंड दिया जाता है वो किस स्टेट को आपके बार सबसे ज़्यादा दिया गया है? तो वो असम को दिया गया है 1236 करोड़ रुपए। ठीक है, कितना दिया गया है? 1236 करोड़ रुपए। अब चौथा क्वेश्चन है कि भाई, चौथा क्वेश्चन आया था कि ओला इलेक्ट्रिक जो तमिलनाडु में फैक्ट्री है उसने किसके साथ, किस बैंक के साथ एग्रीमेंट साइन किया है पैसों के लिए? तो मैंने सीधा आंसर ही लिख दिया है कि ओला इलेक्ट्रिक तमिलनाडु फैक्ट्री ने 100 मिलियन डॉलर का एग्रीमेंट किया है बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ। ठीक है, आप समझ जाना क्वेश्चन को। ठीक है, और पांचवा क्वेश्चन था कि भाई शिव नादर जो थे उन्होंने किस कंपनी से रिजाइन दे दिया है, मतलब वो किस कंपनी से रिजाइन दे दिया है शिव नादर ने? तो शिव नादर ने एचसीएल कंपनी से एमडी की पोजीशन से रिजाइन दे दिया है। ठीक है, शिव नादर एचसीएल कंपनी के एमडी पोजीशन से। बात कर लेते हैं छठे क्वेश्चन। छठा क्वेश्चन था कि भाई मेंस वुमेन्स हॉकी के स्पॉन्सर कौन है? सबको पता है, सबको पता है मेरे हिसाब से तो, क्योंकि सबसे इजी क्वेश्चन ये था कि भाई ओडिशा एक ऐसा स्टेट है जिसने हॉकी मेंस और वुमेन्स को स्पॉन्सर किया है और वो आगे भी करते रहेंगे। ठीक है, तो इसका आंसर है ओडिशा। ठीक है, नवीन पटनायक वहाँ के सीएम है, याद रखना। ठीक है, असम के सीएम कौन है? Himanta Biswa Sarma. Okay, question number seven तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है merchant stack launch by which bank? Merchant stack नाम का कोई भी प्लेटफॉर्म है वो किसने लॉन्च किया है? वो लॉन्च किया है आईसीआईसीआई बैंक ने। ठीक है, किसने लॉन्च किया है? आईसीआईसीआई बैंक ने। बात कर लेते हैं डीआईजीसी की लिमिट इंक्रीज बताई है। क्वेश्चन पूछा था कि भाई डीआईजीसी की लिमिट जो है वो परसेंटेज में कितनी इंक्रीज की गई है, ये क्वेश्चन था कि नहीं था, मेरे को डाउट है, आप इसके बारे में बताना। ठीक है, अगला क्वेश्चन है question number nine is Hemis national park कहाँ पर है? हेमिस नेशनल पार्क कहाँ पर है? तो ये था J and K, Jammu and Kashmir में। ठीक है, कहाँ पर है? जम्मू एंड कश्मीर में। क्वेश्चन नंबर टेन था रेड क्रॉस डे किस दिन मनाया जाता है? रेड क्रॉस डे किस दिन मनाया जाता है? ये मनाया जाता है आठ मई को हर साल। कितने दिन को? आठ मई को हर साल। ठीक है, ये क्वेश्चन था एमएसएमई सेक्टर के लोन से रिलेटेड। क्वेश्चन मेरे को पूरा मिला नहीं है, आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं कि क्या क्वेश्चन था एग्जैक्ट, ठीक है। Question number 12 is first Indian to win 2 Olympic medal. देखिए first Indian to win 2 Olympic medal, देखिए पहले की बात करें तो पहला तो है सुशील कुमार, ठीक है, और सेकंड की बात करें तो वो है पीवी सिंधु। अब इसने पूछा है फर्स्ट इंडियन, तो फर्स्ट इंडियन मैन और वुमेन दोनों आते हैं, तो मैंने दोनों का लिख दिया, ठीक है। मेंस में सुशील कुमार और वुमेन्स में पीवी सिंधु। वुमेन्स की कैटेगरी में पीवी सिंधु पहली महिला है जिसने 2 मेडल जीते हैं, ठीक है। पहले इंडियन है सुशील कुमार, ओके। तो क्वेश्चन नंबर 13 is total number of PSB merged. Total number of PSB कितनी मर्ज हुई हैं 2020 में? तो ये टोटल नंबर 12 पीएसबी मर्ज किए गए हैं, ठीक है। आगे भी और भी संभावना है कि आगे हो जाए, तो उम्मीद करता हूँ आप इसी साल नौकरी ले लेंगे। तो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। ओलंपिक 2020 स्लोगन, टोक्यो में जो, अ, अभी ओलंपिक हुआ था उसका स्लोगन क्या था? उसका स्लोगन था फास्टर हायर स्ट्रॉन्गर टुगेदर, ठीक है। क्या था? फास्टर हायर स्ट्रॉन्गर, इसको आप मोटो ही बोल सकते हो कि क्या मोटो था, ओके। टॉप्स की फुल फॉर्म पूछी थी, टॉप्स की फुल फॉर्म होती है target Olympic podium scheme for sports, India ने लॉन्च करी है ये, ठीक है। क्या है? Target Olympic podium scheme for sports, ठीक है। इसमें पूछा था कि पी किसके लिए स्टैंड करता है, तो पी स्टैंड करता है पोडियम के लिए। किसके लिए? पोडियम के लिए, ठीक है। आगे चलते हैं, अगर एटीएम में कैश ना हो तो कितनी पेनल्टी लगती है? Penalty for non availability of cash at ATMs, तो इस पर दस हजार रुपए की पेनल्टी लगाई जा सकती है, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर 17 है gender budget by which state. किस स्टेट ने जेंडर बजट पास किया है, या अपने देश इंडिया का पहला देश, अ, पहला स्टेट कौन सा है जिसने जेंडर बजट पास किया है? तो वो था आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश एक ऐसा राज्य है जिसने जेंडर बजट पास किया है, देश का पहला राज्य है, ठीक है। और इसका सीएम कौन है? इसके सीएम है, अ, वाई एस जगन रेड्डी, ठीक है, वाई एस जगन रेड्डी। तो 18वां क्वेश्चन है FMCG fast moving consumer goods में कौन सी कंपनी नहीं आती? देखिए मैंने इसकी फुल फॉर्म लिख दी, क्या पता अगली शिफ्ट में या फिर अगले आने वाले मेंस एग्जाम में इसकी फुल फॉर्म आ जाए, तो आप याद कर लेना। फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स में कौन सी कंपनी नहीं आती, तो शायद इसका आंसर था जोमेटो, ठीक है, क्योंकि जोमेटो ऑप्शन में था तो इसका आंसर जोमेटो होगा, ठीक है। अ, question number 19 is recurve term related to which sport. Recurve term जो है वो किस स्पोर्ट में यूज में आती है या फिर यूज की जाती है? तो ये यूज की जाती है आर्चरी में। तो आप देख सकते हैं ओलंपिक से तकरीबन तकरीबन 5 से 6 क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं अभी तक के, 5 से 6, आगे भी आ सकते हैं। तो I hope guys आपको वीडियो पसंद आ रही होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिलता रहेगा, ठीक है। और चलते हैं फिर अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 20 is P M J D Y overdraft limit. प्रधानमंत्री जन धन योजना में इस ओवरड्राफ्ट की लिमिट कितनी है? तो है दस हजार रुपये। कितनी लिमिट है? दस हजार रुपये, ठीक है। Highest motorable road in India, जो, अ, जहां पर मोटर गाड़ी चलाई जा सकती है सबसे ऊंची, वो इंडिया में कहाँ पर है? वो है केला पास लद्दाख में, अट्ठारह हजार छह सौ फीट, अट्ठारह हजार छह सौ फीट, ठीक है। ये क्वेश्चन एक सितंबर का है, क्योंकि एक सितंबर को ही, अ, वहाँ के जो एमपी हैं उसने, उन्होंने ये इसका क्या बोलते हैं उद्घाटन किया था, ठीक है। केला पास लद्दाख 18,600 फीट, तो ये करंट अफेयर से पूछा गया क्वेश्चन है। बात कर लेते हैं question number 22, Nirvik scheme related to. Nirvik scheme किस, अ, से रिलेटेड है? तो ये है कि निर्विक का फुल फॉर्म क्या है? निर्यात ऋण विकास योजना, scheme to provide enhanced insurance cover and reduce premium for small exporter. ये एक बेसिकली इंश्योरेंस कवर, अ, स्कीम है, ठीक है, किसके लिए? स्मार्ट एक्सपोर्टर के लिए। तो ये 2020 से क्वेश्चन है, बजट से, ये स्कीम बजट में लॉन्च की गई थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23 है, A I for all initiative by artificial intelligence for all initiative by. तो वहां पर कुछ ऑप्शन दिए गए थे, उस ऑप्शन से हमें फाइंड करना था, उसमें, उसमें आंसर था सही CBSE plus Intel, CBSE plus Intel, AI यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है। Question number 24 is how many time Rangaswamy become CM of Puducherry. Rangaswamy ji जो हैं वो पुडुचेरी के सीएम कितनी बार बन चुके हैं? तो इसका आंसर है फोर्थ टाइम, यानी कि 4 बार बन चुके हैं। Question number 25 is Kailash Satyarthi Nobel prize year. Kailash Satyarthi ji ने किस साल नोबेल प्राइज जीता? तो इसका आंसर है 2014, 2014। तो 25 क्वेश्चन अभी तक हो चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 26, डीफ की फुल फॉर्म क्या थी? डीफ की फुल फॉर्म क्या थी? तो डीफ की फुल फॉर्म है depositor education and awareness fund scheme. तो फुल फॉर्म आ रही है, आप एक बार याद करके जाना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 27, आरबीआई और या फिर आरबीआई का पूछा था या फिर देना बैंक का, मैंने दोनों डाल दिए हैं, ठीक है, कि आरबीआई का और देना बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। कहाँ पर? दोनों का मुंबई में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 28 है current economic adviser of India. Current economic adviser of India ये है doctor K V Subrahmanyam, doctor K V Subrahmanyam. Question number 29 है राकेश झुंझुनवाला एयरलाइंस, अ, कौन सी एयरलाइंस ली है राकेश जी, जी ने? तो उनकी खुद की एयरलाइंस है आकाशा एयरलाइन, ठीक है, आकाशा एयरलाइन वो खरीदेंगे या फिर बनाएंगे, ठीक है। तो question number 30 is government stake in ITC. तो गवर्नमेंट का जो स्टेक है आईटीसी में वो 7.93% है। और एक और क्वेश्चन था, अ, वुमेन्स हॉकी वर्ल्ड कप से शायद, या फिर वर्ल्ड कप एफआईसीएच से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन था हॉकी से, ठीक है, वो मैं रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ। तो I hope guys कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो आपको पसंद आती है तो, अ, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि आ-, आपको आगे शिफ्ट सेकंड में भी क्वेश्चन होने वाले हैं वो भी मिलेंगे, ठीक है। और उसकी लिंक मैं यहीं डाल दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से आप जाकर चेक कर सकते हो, ठीक है। जब वो हो जाएगी बाद में डाल दूंगा, ठीक है। तो I hope guys आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, thank you.